सुप्रभात, आप सभी को मेरा नमन। मेरा नाम Amritansh Kumar है। मैं छठी कक्षा में पढ़ता हूँ और Army Public School Dinjan का विद्यार्थी हूँ। हमारा ये देश वीरों की भूमि कहलाता है। वीरता हमारे खून में है, हमारे इतिहास में है। ये आज़ादी हमें असंख्य बलिदानों के बाद मिली है। ऐसे में हम अपने देश को सुरक्षित व अखंड रखना हम सभी का दायित्व है। आज हमें अपने देश को बाहरी व आंतरिक दोनों ही खतरों से बचाना है। तो आइए मैं आप सभी के समक्ष अपनी कविता रखता हूँ, जिसका शीर्षक है वीरता, जो हमें सिखाती है कि अगर हमें अपना देश बचाना है तो क्या-क्या करना होगा। फूलों के राहें छोड़ अब हमें कांटों पर चलना होगा। छोड़ मखमल से जो अब अंगारों सा जलना होगा। नारी शक्ति को रण में आकर चंडी रूप धरना होगा। अगर ये देश बचाना है तो भगत सिंह बनना होगा। गीता ये समझाती है कि हिंसा एक बुराई है, पर धर्म के खातिर हिंसा हो तो बन जाती अच्छाई है। रास रसैया नटवर ने गोकुल का एक राग सुनाया था, पर समय पड़ा जब जब कान्हा ने तब तब शस्त्र उठाया था। खुद जियो और जीने दो ये गोकुल की परिपाटी थी, लेकिन धर्म के हानि होने पर शिशुपाल की गर्दन काटी थी। गदा था हनुमान ने लंका असुर पर वार किया, धर्म के खातिर नारायण ने नरसिंह का अवतार लिया। झा-, झांसी की रानी ने करवान कटारी थामी थी, चंद्रशेखर आजाद की पिस्तौल बनी निशानी थी। मुगलों का आतंक बढ़ा और हाहाकारी छाई थी, तब जाकर गुरु गोविंद जी ने भी अपनी तलवार उठाई थी। अब गद्दारों के चंगुल से भारत माता को आजाद करो, अरे अब तो कायरता छोड़ो और उधम सिंह को याद करो। वीर भगत सिंह का यौवन घर घर में गूंजा जाएगा, अब कोई भी दुशासन फिर चीर खींच नहीं पाएगा। गद्दारों ये कान खोल कर सुन लो, ये दिल चीख चीख कर कहता है, इस छोटे से सीने में भी भगत सिंह रहता है। प्यार अहिंसा सत्य हमारे दिल में गांधी रखते हैं, लेकिन भगत सिंह के भी वंशज हैं, जहन में आंधी रखते हैं। चश्मा टोपी बंदर खादी हमें बहुत सुहाते हैं, लेकिन फिर देख शत्रु को भगत सिंह याद आते हैं, लेकिन फिर देख शत्रु को भगत सिंह याद आते हैं। जय हिंद, जय भारत।